नमस्कार, मैं अभिषेक कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं focus study with Abhi में। JSSC CGL के जितने भी स्टूडेंट हैं आप सभी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण वीडियो होगा ये। और इस वीडियो में हम ये डिस्कशन करने वाले हैं कि आपको कैसे तैयारी करनी है, आपका क्या एक एक्सपेक्टेड अगर हम बात कर लें स्कोर होना चाहिए, सेफ स्कोर की अगर हम बात कर लेंगे, या फिर अगर हम इसी में लेकर चले तो आपकी क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए, आपके पास क्या सोर्सेज होनी चाहिए। और आप में से कई ऐसे स्टूडेंट हैं जो मैसेजेस कर रहे हैं कि रेलवे को और JSSC CGL को दोनों को साथ में कैसे लेकर के चला जा सकता है, क्योंकि काफ़ी ऐसे स्टूडेंट हैं जो एनटीपीसी क्वालिफाई कर गए हैं। तो भाई देखिए, इसके अलावा आपका language paper भी है, ठीक है, और पेपर थ्री में आपको कैसे तैयारी करनी, पूरी बातें यहाँ पर हम सुनेंगे और डिस्कशन भी करेंगे, और इसमें से जो बातें आपको फ्रूटफुल लगे आप अपने स्ट्रेटजी में उसे ऐड ऑन करेंगे, ठीक है। सबसे पहले बात करते हैं कि JSSC CGL का पेपर है और यहाँ मेंस ही होने वाला, ठीक है, पीटी का कोई लफड़ा है नहीं, यानी एक एग्ज़ाम दे करके आप डायरेक्ट अपनी जॉब को ले सकते हैं, ठीक है। और डेट ऑफ एग्जामिनेशन अगर बात कर ले तो वो आपका अप्रैल मंथ रखा गया, हम अप्रैल को ही लेकर के चलेंगे। अब यहाँ पर डिले हो जाए तो वो अलग बात है, बट मोस्टली चांसेस है कि आपका पेपर अप्रैल में हो जाएगा, ठीक है। मोस्टली चांसेस अप्रैल में हो जाएगा, अप्रैल में नहीं हुआ तो नेक्स्ट मंथ जाएगा तो जाएगा मई, बट अप्रैल आपको टारगेट लेकर के चलना है। यहाँ बात करेंगे पेपर टू और पेपर थ्री, जो आपका सेफ स्कोर की यहाँ पर बातें की जाएगी पेपर टू और पेपर थ्री में। अब पेपर वन में आपको केवल क्वालिफाई करना भाई, हिंदी इंग्लिश कोई भी एक सेक्शन अगर अच्छा होगा तो आप इजी वे में कर जाएंगे। वहाँ पे कोई इंडिविजुअल नहीं है कि हिंदी में और इंग्लिश में क्वालिफाई करना, हिंदी इंग्लिश कंबाइन करके भी आप क्वालिफाई कर सकते हैं। तो खैर उसको हम हटा करके बात करेंगे पेपर टू और पेपर थ्री में। देखिए पेपर टू जैसे language paper है और पेपर थ्री जो है आपका कंप्लीट जीके वाला सेक्शन है और इसमें मैथ्स रीजनिंग भी, तो वहाँ आएंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं language paper पेपर टू में। यहाँ पर जो आपको एक्सपेक्टेड टारगेट रखना है पेपर टू में कम से कम सेवेंटी क्वेश्चन, ठीक है, आउट ऑफ हंड्रेड में सेवेंटी क्वेश्चन। हाँ ठीक है, ये ईजी है बोलना, सेवेंटी क्वेश्चन करना, मैं जैसे बोल रहा हूँ आपको सुनने में आप, आप खुद बोलेंगे सोचेंगे भी कि ये बोलना आसान है करना मुश्किल है, बट देखिए अब यहाँ पे आपको केवल एक ही एग्जामिनेशन है और इसके बाद आपका सीधा ज्वाइनिंग है, तो यहाँ समझिए कि काफ़ी कट थ्रो कंपटीशन और सीट भी आपको पता है कि कितनी कम है, तो सेवेंटी क्वेश्चन तो कम से कम आपको सही करना होगा। अगर इससे कम हम आए तो सिक्सटी फाइव में, इससे कम अब नहीं चल सकता, सिक्सटी फाइव तो बिल्कुल इससे नीचे के अगर आप सोचे भी ना पेपर टू में करने की, पहली बात तो यहाँ ये। और यहाँ अगर देखिए सिक्सटी फाइव अगर आप कर रहे हो तो पेपर थ्री में और आपको ऊपर लेके चलना पड़ेगा भाई। देखिए दोनों को बैलेंस करके या कोई थोड़ा सा इम्बैलेंस होगा तो तीसरे दूसरे से आपको उसको बैलेंस करना होगा, मतलब समझ रहे कि नहीं। जैसे पेपर टू में हमने 65 क्वेश्चन सही किए हैं तो हमारा पेपर थ्री में कम से कम टारगेट कितना होना चाहिए, मैं परसेंटेज की बात कर रहा हूँ, 65 परसेंटेज, यानी 100 क्वेश्चन हो तो 65 सही करने होंगे। और पेपर थ्री में कम से कम 70 परसेंट आपको करने हैं, यानी कि 150 क्वेश्चन आने वाले हैं तो इसका 70 परसेंट आपका हो जाएगा <clears throat> 105 question, ठीक है, 105 क्वेश्चन 110 क्वेश्चन आपको सही करने होंगे यहाँ पर। अब देखिए पेपर थ्री में सबसे पहले जो स्कोरिंग पार्ट होगा आपको, मतलब जहां से एकदम हंड्रेड टेन परसेंट है कि आपका क्वेश्चन सही होने वाला, सबसे पहले मैं बता देता हूँ। देखिए क्या, देखिए सबसे पहले तो हम उठाएंगे साइंस को, 20 क्वेश्चन है, एकदम बच्चा वाला क्वेश्चन होगा 20 को 20 क्वेश्चन। अब ये बच्चे वाला क्वेश्चन कैसे कि पूरा का पूरा अप्लाइड केमिस्ट्री होंगे, अप्लाइड फिजिक्स होंगे और बायोलॉजी तो हमारे जो अगर बात कर ले जो हम अपने बॉडी में जो चीज़ें देख रहे होते हैं, सर्कुलेटरी सिस्टम को देख रहे होते हैं, डाइजेस्टिव सिस्टम को देख रहे होते हैं, अगर एक्सक्रीटरी सिस्टम की बात कर लें, या फिर अगर हम यहाँ से चले जाते हैं बॉटनी में तो वहाँ पे पूरा प्लांट किंगडम को देख रहे होते हैं और पूरा का पूरा प्लांट में जो भी आ, ये प्लांट में जो भी आपका प्रजनन की क्रियाएं जो भी होती है, रिप्रोडक्शन होती है, उसको हम वहाँ पे देखना होता है। तो मतलब अगर ये अगर बातें बड़ी आसान है भाई, 20 क्वेश्चन ईजी वे में आप कर सकते हैं साइंस में। और लिटरली मैं बता रहा हूँ कि 20 क्वेश्चन आपको सही करना ही पड़ेगा, इससे कम अगर किए तो 19, इससे कम आपको करना नहीं है साइंस में। बहुत ईजी क्वेश्चन होता है, मैं फिर से दोहरा रहा हूँ, क्योंकि अगर आपने आरआरबी की तैयारी कर रहे होंगे तो आपके लिए सवाल बच्चा वाला ये होगा साइंस में, ठीक है। और नहीं तो अभी आप हमारे लेक्चर को जाकर देखें बायोलॉजी का, 110% मैं आपको श्योरिटी के साथ बोलता हूँ, 110% अभी मैं लिख रहा हूँ बायोलॉजी, बायोलॉजी के एक सवाल नहीं छूटेंगे, फिजिक्स का लेक्चर देख लीजिए, एक सवाल नहीं छूटेंगे। और बहुत जल्द केमिस्ट्री के भी मैं लेक्चर अपलोड करने वाला हूँ, फिजिक्स में आपको लाइट की वीडियो देने वाला हूँ और मैकेनिक्स की, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं मैथ्स वाले सेक्शन में। मैथ्स में आपको 20 क्वेश्चन और रीजनिंग में आपको 20 क्वेश्चन। अब यहाँ पर टोटल 40 क्वेश्चन है, 40 में कम से कम 37 क्वेश्चन आपको सही करने, कोई चांस नहीं है भाई, मतलब बच्चा वाला सवाल ही होता है मैथ्स में। मैथ्स में सुन लीजिए ध्यान से, मैथ्स में आपको सबसे ज़्यादा ध्यान देना है नंबर सिस्टम में। मैंने बता रखा है कैसे मैथ्स की तैयारी करनी है jssc cgl में। नंबर सिस्टम वाला पोर्शन आपको अच्छे से देख करके जाना है। यहाँ पे टाइम एंड डिस्टेंस वाला, ट्रेन वाला, बोट स्ट्रीम वाला सेक्शन अच्छे से आपको देखने जाना है। ये दो चीज़ आपको ज़्यादा अच्छे से देख के जाना है। एडवांस मैथ में थोड़ा सा बेसिक बेसिक चीज़ें आप कर ले, ज़्यादा नहीं पढ़ना है। अगर मेंसुरेशन पढ़ रहे हो तो ट्राइंगल को आप प्रॉपर्टी सारा देख लीजिए, ठीक है। राइट एंगल ट्राइंगल हो, चाहे वो आइसोसेलेस ट्राइंगल हो, चाहे वो स्केलन ट्राइंगल हो, उसमें ही इन सर्कल है, उसी में आपका सरकम सेंटर है, पूरा का पूरा सेंटर देखिए, सेंट्रॉइड देखिए, मीडियम देखिए, ऑर्थो सेंटर देखिए, इन इन सेंटर देखिए। फिर आप जैसे ही मेंसुरेशन में टू डी खत्म कर रहे होते हैं तो आपको थ्री डी में आ जाना, ठीक। थ्री डी में बात कर ले तो क्यूबॉइड को आपको देख लेना, सिलेंडर देख लेना, क्यूब देख लेना, स्पेरिकल देख लेना, कोन देख लेना। उसमें आपको टू डी में आपको ट्रेपेजियम हो गया, ठीक है, रोम्बस हो गया, ये सारी प्रॉपर्टी बेस्ड आपको देखनी है। और उसमें ही सबसे खास बात आपको देखना है ट्रिपलेट को, ठीक है, ट्रिपलेट भी आप उसमें ही देख लें। उसके बाद अगर हम आते हैं आपको मेंसुरेशन यहाँ ख़त्म करेंगे जैसे ही, तो आप फिर साथ के साथ आप ज्योमेट्री वाले सेक्शन में भी आ जाए। ज्योमेट्री में भी ट्राइंगल, क्वाड्रिलेटरल और सर्कल, बस ये तीन चीज़ें और साथ के साथ पॉलीगॉन देख ले, कंप्लीट हो जाएगा भाई। दो बहुत बड़ा टॉपिक मेंसुरेशन और ज्योमेट्री कंप्लीट है, ठीक है। अलजेब्रा में आपका आइडेंटिटी बेस्ड और फार्मूला बेस्ड, ट्रिग्नोमेट्री में थीटा और थीटा का वैल्यू आइडेंटिटी बेस्ड और आपका उसी में हाइट एंड डिस्टेंस भी कवर हो जाएगा बस। उसके बाद स्टैटिस्टिक में देख ले सिंपल सा क्वेश्चन, मीन मोड मीडियन, और इधर आपका परसेंटेज टाइम एंड डिस्टेंस का बेसिक बेसिक 20-25 क्वेश्चन लगाएंगे, आपका सारा कंसेप्ट निकल जाएगा। साथ के साथ रीजनिंग में बोलना नहीं है, इसमें तो 19 से कम सही करना ही नहीं है रीजनिंग में, ठीक है मेरे भाई। यहाँ हो गया मैथ्स।
साइंस और रीजनिंग, तीन सेक्शन कंप्लीट। बात करेंगे कंप्यूटर में। कंप्यूटर में 20 सवाल होंगे और आपको मैंने बता रखा है कि कंप्यूटर को कैसे तैयार है, क्या करना है, कैसे सिलेबस है। मैंने दो घंटे का मास्टर वीडियो डाल रखा है भाई, आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ दो घंटे का मास्टर वीडियो देखिए। उस 20 क्वेश्चन में जो आपके 20 क्वेश्चन आने वाले उसमें से 12 क्वेश्चन उस वीडियो से कवर करवा दिया मैंने। एक वीडियो की और मैंने प्रॉमिस किया है मास्टर वीडियो चार पाँच घंटे की वो वीडियो आएगी और उसमें कंप्लीट रिवीजन करवा के मैं आपका अठारह से उन्नीस वहाँ पर आपको पहुँचा दूंगा सही सवाल करवाने के लिए 20 में, आउट ऑफ 20। तो ये रहा बात कंप्यूटर की, बट आपको देखनी पड़ेगी, करनी पड़ेगी। बायोलॉजी में जैसे मैंने बोला, फिजिक्स में बोला मैंने, जैसे कंप्यूटर में मैंने बोला आपको। अब आते हैं बात इंडियन जीके में आपका जो 40 क्वेश्चन जो आने वाले हैं और 30 क्वेश्चन इधर अब बचा हुआ आपका, जैसे झारखंड का जीके है और इधर आपका हिस्ट्री है, पॉलिटी है, इकोनॉमिक्स है, ज्योग्राफी है, वर्ल्ड ज्योग्राफी है, और उसके बाद आपका Static Gk और Current Affairs, और इधर आपका 40 क्वेश्चन jharkhand gk है। काफ़ी महत्वपूर्ण सेक्शन jharkhand gk में आपको कंप्लीट पढ़ना है झारखंड का इतिहास, फिर झारखंड में जो भी आपकी आदिवासी, ठीक है, जितने भी आदिवासी हैं, और उसके बाद इसमें जितने भी विद्रोह हुए हैं, फिर आपको पढ़ना होगा झारखंड का भूगोल, फिर आपको पढ़ना होगा झारखंड की राज्य व्यवस्था, पॉलिटी सिस्टम को पढ़ना पड़ेगा, फिर आपको झारखंड की कला संस्कृति को देखनी होगी, और उसी में आप सारा फैक्चुअल डाटा देख लेंगे, जितनी भी स्कीम्स हैं आपके उसमें ही आपके प्रमुख पर्सनैलिटी हो गए, Static Gk कह सकते हैं, वो आपका पूरा कंप्लीट सेक्शन, और फिर Current Affairs. तो इसमें से आप हमारे चैनल से बहुत कुछ चीज़ें कवर कर लेंगे। 40 में मोस्टली मैं कहूँ तो 20 से 25 क्वेश्चन आपको मैंने अपने यूट्यूब चैनल में पंचायत सचिव के सामने ही तैयारी मैंने करवा दी है, ठीक है। बट फिर भी मैं कंप्लीट एक एक मास्टर वीडियो में मैंने जैसे कि झारखंड हिस्ट्री दो वीडियो में कंप्लीट करवाया, तो मैं फिर से उसी प्रकार से दो से तीन वीडियो में जितने भी आदिवासी है, ठीक है, झारखंड के जितनी भी जनजाति हैं, जितने भी जनजातियों से क्वेश्चन बनते हैं उसको मैं दो से तीन मास्टर वीडियो में कम से कम आठ नौ दस घंटे लगूंगा लगेंगे उसमें कंप्लीट करवा दूंगा। उसके बाद झारखंड के विद्रोह को करवा दूंगा, फिर ज्योग्राफी को भी मैं करवा दूंगा और पॉलिटी सिस्टम को भी मैं करवा के और फिर आर्ट एंड कल्चर वाला पार्ट करवा दूंगा। देखिए ज़्यादा अगर आप सोच रहे हैं कि बहुत डिटेल स्टडी करने की ज़रूरत है तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। और सचिवालय का पेपर है और इसके स्टैंडर्ड को समझिए, जॉब बहुत अच्छी है, बट पेपर का जो लेवल होता है आपको भी पता होना चाहिए, प्रीवियस ईयर के भी पेपर अगर आपने देखे होंगे तो। नेक्स्ट बात करते हैं आपका इंडियन जीके में आपका तीस सवाल, जैसे कि हिस्ट्री पॉलिटी, हिस्ट्री मेरे वीडियो से करना है, कहीं नहीं जाना, तीस आपके सॉरी तीस क्वेश्चन में जो हिस्ट्री पाँच छः क्वेश्चन रहेंगे वहीं से कवर हो जाएंगे। पॉलिटी सिस्टम में हमारे नोट से कंप्लीट कर लेने हैं, ज्योग्राफी का वीडियो अपलोडेड है, विश्व भूगोल का अपलोडेड है, और उसके बाद आपका इकोनॉमिक्स हमारे नोट से कर लेना। Static Gk के वीडियो अपलोडेड है और Current Affairs साथ के साथ हमने उसमें ही अपडेटेड कर दिए हैं, ठीक है मेरे भाई। बाकी और भी कुछ अच्छी अच्छी चीज़ें जो चीज़ें आपको उसमें पढ़नी है, जैसे कि जब आपको वहाँ पर राजधानी, राज्य राजधानी, सॉरी राज्य राजधानी बोल रहा हूँ, देश की राजधानियाँ पढ़नी होती है, भाषाएँ पढ़नी होती है, पर्वत, सबसे ऊंची पर्वत, सबसे लंबी नदियाँ, ये विश्व स्तर पर ये आपको विश्व भूगोल में कंप्लीट कराया गया। तो ये चीज़ें समझनी होगी, ये Static Gk में आपको नहीं मिल सकती भाई, ये विश्व भूगोल का पार्ट होता है, क्योंकि वहाँ पर मैप के थ्रू चीज़ें जब पढ़ते तो चीज़ें काफ़ी समय तक याद रहती है। देखिए चीज़ें ये आप सोचिए कि हमें कितने देर तक, कितने दिनों तक चीज़ें याद रह सकती है एक सिस्टमेटिक वे में। ये चीज़ के पीछे ना जाएं कि हमें कहाँ से पूरा कंटेंट मिल रहा है। कंटेंट मिलना एक सिस्टमेटिक वे में वो एक होता है सही तरीके से, एक सही स्ट्रेटजी में चीज़ों को तैयार करना। ठीक है मेरे भाई, ये आपका पूरा का पूरा स्ट्रेटजी होनी चाहिए तैयारी करने के दौरान। और आप अभी जो भी तैयारी कर रहे होंगे तो एक स्ट्रेटजी सेफ स्कोर की बात होगी। सोर्स अगर आपने कहीं से भी पेड कोर्सेस लिए तो आप उस पर रिले करिए, उनका कंटेंट को फॉलो करिए। और ज़्यादा देखिए, मैं पेड कोर्स की यहाँ पे आपको दिक्कतें ये है कि एक एक सब्जेक्ट में आपको 40-50 वीडियो मिल जाएंगे, तो वर्थ इट नहीं है भाई। वो आप नोट्स कब बनाएंगे, उस नोट्स को आप फिर रिवाइज कब करेंगे, खुद से समझेंगे कब, प्रैक्टिस कब करेंगे, मुझे नहीं लगता कि उतना आप कर पाएंगे। ठीक है, लेकिन कर पाए तो वेल एंड गुड है, और आपके ऊपर है ये, आपको देखना होगा कहाँ से। मेरे से पूछते हैं कि कहाँ से लिया जाए, तो भाई मैंने तो आ, आ, आपको बताना शायद I think सही नहीं होगा, ये आपको डिसाइड करना क्योंकि आपको पढ़नी है ये सारी चीज़ें। दूसरी बात, बाकी हमारा कंटेंट आता है तो आपको कुछ करना नहीं होता, प्रिंट आउट निकाल के बस वीडियो खोल करके कर लेना, तो काफ़ी टाइम सेव हो जाता है और हर एक चीज़ वहीं पर मिल जाता, कहीं फिर और दूसरी चीज़ें देखनी नहीं पड़ती है। आप देख लिए होंगे रेलवे के रिजल्ट में काफ़ी स्टूडेंट का सिलेक्शन भी हुआ। बात करते हैं साथ में कैसे तैयारी करेंगे सचिवालय की। भाई देखिए काफ़ी टफ होगा तैयारी करना, क्योंकि यहाँ पर आपको पूरा ये आपका 150 क्वेश्चन में तो कम से कम 110 क्वेश्चन तो कवर कर लेंगे आप आरआरबी से, बट आपका जो 100 क्वेश्चन language paper है और आपका 40 क्वेश्चन jharkhand gk, 140 क्वेश्चन को आपको तैयार करने होंगे, कम से कम 3 घंटे आपको पर डे देने होंगे झारखंड वाले सेक्शन में। और language paper मैंने देखिए डेढ़ डेढ़ घंटे यानी कि 1 घंटे कम से कम jharkhand gk में दे रहे हो तो 2 घंटे आपको language paper में देने होंगे। अब वो भी डिपेंड करता है कि आपका language paper कितना अच्छा है, ठीक है, क्योंकि कोर्सेज लिए होंगे तो भाई 2 घंटे 1 घंटे का तो वीडियो तो कम से कम उसे ख़त्म करने में आपको 2 घंटे लग जाएंगे। तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान रख करके चलनी होगी भाई। बाकी I think आपकी सर हर एक डाउट को मैंने यहाँ लिया है और वीडियो थोड़ी सी लंबी हो गई, इसके लिए मैं आपसे क्षमा प्राप्ति हूँ। बट देखिए चीज़ें जो मैंने कहा उसको इम्प्लीमेंट करने की कोशिश कीजिए। Cutoff पे ध्यान रखना है, सेफ स्कोर अटेम्प्ट पर भी आपको ध्यान रखना है। अभी जितना अटेम्प्ट करना है आपको थोड़ा अधिक इंक्रीज़ करके करिए, बाकी एग्जामिनेशन टाइम में वो काफ़ी सही से, क्योंकि देखिए पेपर का लेवल थोड़ा सा ईजी हो जाता है जब आप अच्छे प्रैक्टिस सेट लगा रहे होते हैं तो फिर वहाँ पे थोड़ा ईजी लगता है। तो इसीलिए बात यही है कि अपने अटेम्प्ट पे ध्यान रखना है, एक्यूरेसी पे ध्यान रखना है, क्योंकि एक पेपर है भाई, इसके बाद सिलेक्शन है और अप्रैल में आपका पेपर है, 3 मंथ का आपके पास टाइम है, तो चीज़ें आपके पास सब कुछ है। बाकी जो कंटेंट है हमारे चैनल पे उसका फ़ायदा उठाइए, एक नंबर कंटेंट है, इधर उधर की चीज़ें वहाँ नहीं है। बाकी टू द पॉइंट हमें पढ़ना, बाकी जो भी होगा कंटेंट यूट्यूब पर आते ही रहेगा, ठीक है। और जिनको नोट्स लेना आप हमसे संपर्क कर सकते हैं व्हाट्सएप के थ्रू। चलिए मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।